जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 17 दिसंबर और 18 दिसंबर 2021 के सिंह राशि फल के बारे में। सिंह राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के योग बनेंगे और उन योगों का प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, आपके जीवन के प्रत्येक क्षेत्र पर कैसा होगा। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप आज पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहेंगी। तो चलिए सबसे पहले हम इन दो दिनों की तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 17 दिसंबर का दिन, ये शुक्रवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि है। इस दिन कृतिका नक्षत्र रहेगा सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट तक। उसके बाद रोहिणी नक्षत्र शुरू हो जाएगा। सिद्ध नाम का योग बनेगा। ये चंद्रमा की जो स्थिति होगी इस दिन वो वृषभ राशि में है, राहु के साथ चंद्रमा युति कर रहे हैं और सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में बुध के साथ मिलकर बुधादित्य योग बना रहे हैं। साथ में अंगारक योग भी बना हुआ है और इस दिन रवि योग भी रहेगा। अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर सत्तावन मिनट से दोपहर बारह बजकर अड़तीस मिनट तक। 18 दिसंबर शनिवार का दिन है। शुक्ल पक्ष की चतुर्दशी तिथि सुबह साढ़े सात बजे तक, उसके बाद पूर्णिमा तिथि प्रारंभ हो जाएगी। इसलिए पूर्णिमा तिथि जो है वो 19 नवंबर को रहेगी, क्योंकि जो सूर्य उदय होगा पूर्णिमा का वो 19 दिसंबर को होगा। रोहिणी नक्षत्र है इस दिन। साध्य नाम का योग है सुबह साढ़े नौ तक, उसके बाद शुभ नाम का योग बनेगा। चंद्रमा सुबह तक वृषभ राशि में है, उसके बाद मिथुन में जाएंगे। सूर्य धनु राशि मूल नक्षत्र में। और इस दिन और भी उत्तम तीन शुभ योग बने हुए हैं। अमृत सिद्धि योग है, सर्वार्थ सिद्धि योग है और रवि योग है। तो तीन बहुत ही उत्तम योग इस दिन हैं जो इस दिन को बड़ा ही महत्वपूर्ण बना रहे हैं। तो ये हो गई ग्रह नक्षत्रों की स्थिति और इसी के आधार पर अब हम जानेंगे कि ये जो दिन है दोनों, ये दिन आपके लिए कैसे रहेंगे। ये जो राशिफल है ये चंद्र राशि पर आधारित है, इसलिए चंद्रमा की स्थिति बेहद मायने रखती है। और चंद्रमा दोनों ही दिन वृषभ राशि में राहु के साथ युति कर रहे हैं। तो पहले हम जानेंगे कि पंद्रह, सत्रह दिसंबर का दिन आपके लिए कैसा रहेगा। तो ये जो दिन है, आप किसी तरह की पुरानी बातों में उलझ सकते हैं, लेकिन जितना हो सके ऐसी बातों से दूर रहने के प्रयास करें जो आपके मन को किसी असमंजस में डालती हैं। आराम करने की कोशिश करें। अगर आप थके हुए हैं, अगर आपको किसी तरह के मानसिक तौर पर अगर आप परेशान हैं, तो आपको ऐसी चीज़ों से ज़रूर ध्यान रहना चाहिए। बाकी ये दिन कुछ खर्चे का दिन भी है, कुछ आपको आज धन खर्च करना पड़ेगा। घर परिवार से जुड़ा हुआ खर्चा कोई आ सकता है और अपने परिवार की परेशानियों को दूर करने का प्रयास आप करते हुए दिखाई देंगे।
इसके अलावा धर्म कर्म में रुचि होगी। धर्म कर्म से जुड़ने के लिए भी ये दिन बहुत अच्छा है। भविष्य को लेकर कुछ बातें मन में रह सकती हैं और ऐसी भी स्थिति होगी कि बेकार की चिंता ही आप कर रहे हैं, जो आपको बेचैन कर सकती है। तो बेकार की चिंताओं से बाहर निकलें, जो प्रेजेंट में है उस पर फोकस करें। अब ये आ, कुछ ऐसी चीज़ें आपके साथ आज के दिन हो सकती हैं कि छोटी छोटी सी बातें आपको खुश भी करके जा सकती हैं और जो अभी आज के दिन वर्तमान में जो आपको खुशी मिल रही है उसको आपको एंजॉय करना चाहिए, ना कि भविष्य पर निर्भर रहकर भविष्य के बारे में सोचकर आपको खुश रहना है। किसी भी तरह का निवेश को जल्दबाजी में ना करें, इस चीज़ का भी ध्यान रखें। जल्दबाजी में अगर आप निवेश करते हैं तो वो आपके लिए थोड़ा फ़ायदेमंद ना हो, ऐसी स्थितियां हो सकती हैं। घर में किसी तरह का रेनोवेशन का कार्य करा सकते हैं। घर में कुछ बदलाव को लेकर आप काफ़ी एक्साइटेड हो सकते हैं। बाकी प्रेम जीवन के लिए ये दिन काफ़ी अनुकूल है, आपको पर्याप्त मौके मिल सकते हैं इस दिन प्रेम जीवन में। आप अपने ऊपर भी ध्यान देंगे, अपने रंग रूप पर ध्यान देंगे, अपने आप को बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे, जो आपको काफ़ी संतोषजनक लगेगा। देखिए, जब व्यक्ति अच्छा दिखता है या अच्छा दिखने की कोशिश करता है तो ये चीज़ें आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाती हैं। इसलिए खुद पर ज़रूर ध्यान दें, अपने पहनने पर, अपने आप को सजने संवारने पर, ऐसी चीज़ों की तरफ ध्यान देना आपके लिए फ़ायदेमंद है। इसलिए ऐसी चीज़ों की तरफ आपको ज़रूर ध्यान देना चाहिए। बाकी ये दिन आप कुछ काफ़ी अच्छा महसूस भी करेंगे। ज़रूरत से ज़्यादा बाहर रहना, घर से बाहर रहना, ये आपकी ऊर्जा को थोड़ा ख़त्म कर सकता है, तो उसको थोड़ा ध्यान देना है। बाकी दिन सबके साथ बहुत अच्छे से आपका बीतेगा। अब बात करते हैं हम 18 दिसंबर। 18 दिसंबर एक तो योग बहुत उत्तम है इस दिन। तीन योग हैं, अमृत सिद्धि, सर्वार्थ सिद्धि और रवि। ये तीन योग हैं, ये तीनों ही योग एक साथ आते हैं। एक साथ जब आते हैं तो बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं। कामकाज में की गई कोशिशें आपकी बड़ी कामयाबी इस दिन दिलाती हैं। तो घर में खुशी का माहौल होगा, हर तरफ आनंद ही आनंद दिखाई देगा और इसी के साथ आपका दिन बहुत उत्तम शुरुआत होने वाली है। आप अपने विचारों के साथ जितना भी समय बिताएंगे उससे कहीं ज़्यादा ही आनंद की प्राप्ति होगी। आज अपने विचारों को का आदान प्रदान कर पाएंगे आप और घर पर अपने अपनों के साथ समय बिताएंगे, अपने माता पिता, दादा दादी, उनके सभी के साथ रहेंगे। तो ये चीज़ें बहुत ही बेहतर बनाएंगी आज आपके दिन को। आज का दिन आप अपने लिए यादगार दिन ज़रूर कह सकते हैं। इसके ज़रिए आपको काफ़ी प्रसन्नता भी प्राप्त होने वाली है। अगर आप अपने घर परिवार के किसी व्यवसाय से जुड़े हैं या अपने पिता के साथ व्यवसाय करते हैं तो आज का दिन बहुत अच्छा है। नहीं है तो आपको आज अपने परिवार के व्यवसाय से जुड़ने का न्योता भी मिल सकता है।
जिससे थोड़ी सी असमंजस की स्थिति हो सकती है। लेकिन निर्णय लेने में आप अगर समय लेना चाहते हैं तो निर्णय लेने में समय ज़रूर लें, क्योंकि आपकी एक निर्णय आपको आपके जीवन में दिशा को बदलने वाला होगा। तो जो भी निर्णय लेंगे उसके लिए बस आपको बाद में पछताना ना पड़े, इस चीज़ का ध्यान रखें। बाकी तो स्थितियां जो हैं वो काफ़ी बेहतर हो जाएंगी। मन में कुछ नए आइडियाज़ होंगे, नए विचार होंगे, जो आपका मन एक साथ कई कामों को करने के लिए भी आपको प्रेरित कर सकता है। अपने भविष्य के कुछ कामों पर आप लोगों से जांच पड़ताल कर सकते हैं, चर्चा कर सकते हैं। अच्छा, कुछ बातों को लेकर क्रोध आ सकता है या आवेश की अधिकता रह सकती है, तो वहाँ थोड़ा कंट्रोल करें बस। आर्थिक स्थिति की बात करें तो आज का दिन आर्थिक रूप से आपके लिए अच्छा है और आप बचत करने की तरफ भी ध्यान देंगे, किस तरह से आप अपने लिए धन को संचित कर सकते हैं। कहीं बाहर जाने का प्रोग्राम भी बना सकते हैं आज कुछ लोग। और आज आपके लिए जो आप काम कर रहे हैं, जो डेली इनकम के काम से जुड़े हैं, उनके लिए स्थितियां बहुत अच्छी हैं। आज किस्मत की मदद से आपका जो आय है वो बढ़ सकती है। दोस्तों के साथ शाम का समय अच्छा बीतेगा। मन के विचार एक दूसरे को बताएंगे और एक दूसरे को अगर जब आप अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं तो बहुत कुछ अच्छी चीज़ें जानने को भी मिलती हैं। बहुत सारी जो बातें होती हैं वो स्पष्ट भी हो जाती हैं। इसलिए जो मन में विचार हैं उनका आदान प्रदान जरूर करें। आपका मन एक साथ कई कार्यों में करने का आपको प्रेरित कर सकता है, तो आप इस तरफ भी आज ध्यान देते हुए दिखाई देंगे। आर्थिक स्थिति अच्छी है, बचत करने के लिए अच्छा है और किस्मत का सपोर्ट भी आज आपको मिलेगा। अपनी बुद्धि बल से लोगों पर ज़्यादा अच्छा प्रभाव छोड़ पाएंगे अपने कार्य क्षेत्र में। किसी बड़े मुद्दे पर सही फैसला भी ले सकते हैं और ये फैसला आपके लिए बड़ा अच्छा रहेगा। परिवार में मनमुटाव चल रहा था तो उसको भी दूर करते हुए दिखाई देंगे। बाकी जो दिन है वो आपके लिए अच्छा रहने वाला है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।